अगली खबर मध्य परदेश के खंडवा जीले के हर्दूस तहसील से है जहां हर्दूस तहसील के विभिन गाउं के दो दर्जन से अधिक परिवार 2003 में इंद्रा सागर पर योजना डेम से डूप परभावित हो गए थे जो कि देवास जीले के खाते गाउं तहसील के भोपाल हाईवे मार्क पर खर गाउं वस्टेंड से एक किलोमीटर दूर रह रहे हैं इन परिवारों ने यहां आकर जमीन खरिद कर यहां मकान बनाकर अपने परिवार का जीवन यापन क्रिशी कार्य प्रारम शुरू कर दिया विस्थापित किये गए लोगों ने कहा कि जब यहां आए हैं तब से लेकर आज तक कोई भी मूर्भूत स्वीधाय नहीं मिली जिसके चलते पिछले 15 वर्षों से प्रशानियों का सामना करना पड़ रहा है मुखे मार्क से घर तक आने जाने के लिए पका रोड भी नहीं बनाया गया है इतना ही नहीं लोगों के निवास थान से एक किलोमीटर दूरी पर हाईवे रोड बनाया हुआ है वहीं लोगों के यहां से खारदा की दूरी तीन किलोमेटर है वो रोड की दूरी एक किलोमेटर है इन दोनों तरफ लोगों का प्रति दिन आना जाना लगा रहता है इस कारण से दोनों तरफ से रोट का निर्मान कारी भी किसी भी मदद से करवाया जाए ता कि आने जाने में परिशानी ना हो उन्होंने बताया कि कई बार शिकायत दी गई लेकिन अभी तक कोई समधान नहीं हो पाया है हम इंद्रा सागर, हर्शुद से आयो है फेब्रिया कला, बोर्खेडा कला, गाउं के है और हम यहां खाते गाउं तेसिल के ग्राम खल में विस्तापित हुए है हमें दस साल हो गए और हमारी अभी तक कोई मांग नहीं हो यहां की सबसे मेत्पुन तो हमें रोड चाहिए रोड हमारे पास है नहीं जाने के लिए बच्ची स्कूल के जो है रोड तक हाईवे तक पेदल जाते हैं तो हमें रोड बनवाना है और ऐसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए तो बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइक शेर आड़ सब्सक्राइब करें धन्यवाद